नमस्कार दोस्तों, मेरे egelectricgyan टू में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज हम एंगल grinder के बारे में जानकारी लेंगे, जो कि इसका मॉडल नंबर है ए वाई सिक्स हंड्रेड का आठ सौ पचास वाट का है। और ये जो है एंगल grinder अभी डेड की स्थिति में है, बिल्कुल बंद पड़ा हुआ है। तो चलिए सबसे पहले इसको चेक कर लेते हैं डायरेक्ट बोर्ड से लगाकर। तो यहाँ इसका मेन लीड है, जो कि इसका जो थ्री पिन टॉप होता है, टॉप काट दिया गया है। तो चलिए सबसे पहले इस बोर्ड में लगाकर हम इस एंगल grinder को चेक कर लेते हैं। यहाँ से स्विच को ऑन करने के बाद में जो grinder है चालू हो जाना चाहिए, लेकिन स्विच ऑन करने के बाद में चालू नहीं हो रहा है। यहाँ से चलिए वायर को फिर एक बार और हिला डुला कर देख लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं बिल्कुल ये बंद पड़ा हुआ है, बिल्कुल बंद की स्थिति में है। तो दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इसके बारे में यदि जानकारी लेना चाहते हैं तो सबसे पहले मेरे इस चैनल को आप लाइक कर दें और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और बेल घंटी ज़रूर प्रेस करें। तो दोस्तों इस grinder का सबसे पहले हमको मेन वायर चेक करना है। मेन वायर चेक करने के लिए पीछे का स्क्रू को खोलना होगा। तो पीछे का जो स्क्रू है खोलने के बाद में इस कोवर को निकाल देना है। निकालने के बाद में सबसे पहले इसका मेन लीड को चेक करेंगे। मेन लीड को चेक करने के लिए मल्टीमीटर हो या डीसी टेस्टर या सीरीज बोर्ड के मदद से आप इसे चेक कर सकते हैं। तो मेरे पास से मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर के मदद से हम चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर में रेड और ब्लैक लीड होता है, तो कोई भी एक लीड को ब्लू वाला वायर पर हम रख लेंगे और उसी तरह से यहाँ पर भी ब्लू वायर को चेक करेंगे। देख रहे हैं ब्लू वाला वायर जो है बिल्कुल सही बता रहा है। उसके बाद में भूरा वाला जो वायर है, भूरा वाला वायर को भी उसी तरह से हम चेक कर लेंगे। तो दोस्तों देख रहे हैं भूरा वाला वायर पर मल्टीमीटर में कोई भी लीड शो नहीं कर रहा है, केवल ब्लू वाला में कर रहा है। और भूरा वाला जो है बिल्कुल बीच में से कहीं से ओपन हो गया है, तो यहाँ पर दूसरा वायर को चेंज करना होगा। तो फिलहाल सबसे पहले हमको यहाँ चेक करने के लिए यहाँ एक छोटा सा या दूसरा वायर यहाँ पर हम ज्वाइन करके चेक कर लेंगे। तो चलिए मैंने जो भ्रष्ट वायर है भ्रष्ट वायर को निकाल दिया। यहाँ पर मेरे पास एक वायर है, तो इस वायर को यहाँ पर हम ज्वाइन करके और सबसे पहले चेक कर लेंगे कि जो grinder है grinder चालू की स्थिति में है या बंद की स्थिति में है। उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे। यदि खराबी होगा तो उसके बाद में हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि कहाँ से कैसे ठीक होगा। तो चलिए यहाँ पर मैंने वायर को लगा दिया। उसके बाद में यहाँ सीरीज बोर्ड में लगाकर सबसे पहले चेक कर लेंगे। हो सकता है अंदर कोई खराबी होगा, शॉर्ट होगा तो कुछ नुकसान भी हो सकता है। तो यहाँ सबसे पहले सीरीज बोर्ड में लगाकर चेक कर लेंगे। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ से स्विच ऑन करने के बाद में सीरीज बल्ब जो है जल रहा है। तो चलिए अब क्या करेंगे, इस लीड को निकाल कर डायरेक्ट बोल्ट बोर्ड से डायरेक्ट पैरेलल बोर्ड से सप्लाई देकर हम चेक करेंगे। तो यहाँ मेरे पास डायरेक्ट बोर्ड भी है, तो चलिए डायरेक्ट बोर्ड में लगाकर इसको चेक कर लेते हैं।
तो दोस्तों डायरेक्ट बोर्ड में लगाने के बाद में देख रहे हैं लाइट जो है लाइट ऑफ़ हो जा रहा है। और यहाँ पर मेरे पास स्टेबलाइजर है, तो चलिए स्टेबलाइजर का वोल्ट मीटर जो होता है कांटा उसका दिखा देते हैं। जैसे ही हम grinder को ऑन कर रहे हैं तो स्टेबलाइजर का जो कांटा है नीचे की तरफ गिर जा रहा है। इसका मतलब है कि इसके अंदर कोई शॉर्टिंग है। तो शॉर्टिंग होने के कारण क्या होता है कि ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो सबसे पहले इसको ठीक करने के लिए क्या करेंगे, चलिए ये वाला वायर को हम हटा लेते हैं, इसलिए कि वायर हटा लेंगे तो फ्री हो जाएंगे। और अब हमको अंदर में चेक करना होगा। बाहर से जो है बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अंदर जो होता है फील्ड कॉइल होता है और आर्मेचर होता है, उसको देखने के लिए इधर चार स्क्रू जो हब में कसा हुआ है, चारों स्क्रू को ओपन करना होगा, खोलना होगा। उसके बाद में हम अंदर देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। थोड़ा बहुत ही हीटिंग भी हो रहा है तो अंदर भी कोई ख़राबी हो सकता है। तो चलिए चारों स्क्रू को हम खोल लेंगे। तो चारों स्क्रू ओपन करने के बाद में हाथ से पकड़कर इसको आराम से खींच लेना है। ये आसानी से हब जो है बाहर निकल जाएगा। और उसके बाद में आर्मेचर को निकालने के लिए इसको भी हिला डुला कर निकालना होगा, या आप पेचकस के सहारा भी ले सकते हैं। पेचकस के सहारा लेकर इसको दोनों साइड में और इस तरह से आर्मेचर को पूरा बाहर निकाल देंगे। यदि दिक्कत हो रहा है तो जो इसका कार्बन है, कार्बन को हटा लेना है पहले। कार्बन भी कभी कल क्या होता है कि फंसता है, तो कार्बन को हटा लेना है। और आर्मेचर को अच्छी तरह से देख लेना है कि आर्मेचर में कहीं शॉर्टिंग हुआ है कि नहीं हुआ है, इसका वायरिंग वगैरह भी जाम हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आगे पीछे का जो वायरिंग है, वायरिंग भी सही दिख रहा है, आर्मेचर भी ऐसे में सही दिख रहा है। तो चलिए अंदर में फील्ड कॉइल को भी चेक कर लेते हैं। फील्ड कॉइल चेक करने के लिए ये जो ये डस्ट कैप जो लगा हुआ है, तो चलिए इसको भी हम निकाल लेते हैं। और निकाल कर अंदर फील्ड कॉइल भी चेक कर लेंगे। फील्ड कॉइल भी शॉर्टिंग होने के कारण ऐसा प्रॉब्लम होता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि फील्ड कॉइल सही है, आर्मेचर ख़राब है, आर्मेचर सही है तो फील्ड कॉइल ख़राब है। तो फील्ड कॉइल बहुत कम ख़राब होता है, ज़्यादातर आर्मेचर ही ख़राब होता है। आर्मेचर ख़राब होने के शॉर्टिंग होने से क्या होता है कि ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो अभी फ़िलहाल जो है फील्ड कॉइल सही है, इसका कार्बन भी सही है। तो चलिए हम आर्मेचर को फिर एक बार और चेक कर लेते हैं। ऐसे कॉइल तो सही दिख रहा है, लेकिन कार्बन वाला जो पॉइंट है यहाँ पर जला हुआ नज़र दिख रहा है।
तो हो सकता है फ़ील्ड कॉइल सही हो, आर्मेचर से ही प्रॉब्लम हो, तो आर्मेचर को हम दूसरा लगाकर चेक करेंगे। तो आर्मेचर दूसरा लगाने के लिए हमको यहाँ पर जो बोल्ट है दस नंबर का रिंच लगेगा, तो इस बोल्ट को खोलना होगा। होगा तो दस नंबर के रिंच ले इसको एक हाथ से पकड़ के या पकड़ मशीन से पकड़ के इसको खींच लेंगे। तो इसके नंबर है G W A six hundred का, यानी कि इसका सिक्स हंड्रेड का नंबर है। इस पर भी लिखा हुआ है सिक्स हंड्रेड का, देख रहे हैं ए वाई सिक्स हंड्रेड। तो इसी नंबर से आर्मेचर आपको मार्केट से लाना होगा और सेम उतना ही नंबर का मेरे पास आर्मेचर है। तो सबसे पहले इस आर्मेचर को लगाकर हम चेक कर लेंगे। तो इसका आर्मेचर पर भी लिखा हुआ है, देख रहे हैं यहाँ पर सिक्स हंड्रेड, कोई कोई पर लिख कर आता है, कोई पर लिख कर नहीं आता है। तो चलिए दोस्तों, आर्मेचर को लगाने से पहले एक बार साइज़ भी हम चेक कर लेते हैं। साइज़ भी बिल्कुल सही होना चाहिए, इसलिए कि जो मॉडल नंबर है मॉडल नंबर से पता चल जाता है। और यहाँ जो इसका नट बोल्ट है, जो बैरिंग है, जितने सारे इसमें लगा हुआ है, इसको चेंज करना होगा। तो चलिए इसको निकालने के लिए हम धीरे-धीरे करके निकाल लेते हैं इसका बैरिंग भी, और इसी तरह से नया वाला आर्मेचर में लगाना होगा। चलिए दोस्तों, बैरिंग निकल गया। उसके बाद में डस्ट कैप है, तो डस्ट कैप को लगा देंगे। और वायरिंग यदि चेंज करना है तो वायरिंग भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन अभी मेरे पास ये जो वायरिंग है बिल्कुल अभी सही है, तो थोड़ा सा इसमें मशीन का ऑयल डाल देते हैं और ये बिल्कुल फ्री हो जाएगा। चाहे तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। यदि कस्टमर कह रहा है कि बैरिंग चेंज कर देना है तो आप बैरिंग भी चेंज कर सकते हैं, तो अच्छा और अच्छा होगा। तो चलिए हम इसी बैरिंग को इसमें लगा लेते हैं।
चलिए बोल्ट को हम, बोल्ट को अच्छी तरह से कस लेना है। जिस तरह से आगे का बैरिंग निकाले थे, चेंज किए थे, सेम उसी तरह से पीछे वाला भी बैरिंग को चेंज करना है। तो दोस्तों ये जो टूल्स है, टूल्स का यदि काम करना होगा तो थोड़ा बहुत कुछ औजार खरीदना पड़ता है तो और अच्छा रहता है। तो यहाँ पर बैरिंग जो है, बैरिंग अच्छी ऐसे नहीं निकल पा रहा है, तो इसके लिए पुलर को मदद से हम बैरिंग को निकाल लेंगे। पुलर से क्या होता है कि आसानी से कोई भी काम झटपट हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, पीछे वाला भी बैरिंग हम चेंज कर लेते हैं। चाहे तो आप पीछे वाला बैरिंग भी नया लगा सकते हैं, यदि बैरिंग सही है तो आप उसी को लगा लेंगे। अब इस आर्मेचर को लगाने से पहले क्या करना होगा कि जो कार्बन है, दोनों साइड को कार्बन को बाहर निकाल देना है, नहीं तो आर्मेचर जो है अच्छी तरह से बैठ नहीं पाएगा, थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो चलिए दोनों साइड का आर्मे जो ये कार्बन है, कार्बन को हम निकाल लेते हैं, उसके बाद में आर्मेचर को लगाएंगे। तो दोस्तों आर्मेचर बैठ गया और जो डस्ट कैप का प्लास्टिक है, ध्यान देना है किस साइड में आपको चाहिए। उसके बाद में आगे का जो हब है, हब को बैठा देना है। तो दोस्तों कोई ज़रूरी नहीं होता है कि जो स्विच है, स्विच को आप अपने मुताबिक स्विच को जिधर करना चाहते हैं उसके अनुसार आपको क्या चीज़ करना है उसके अनुसार स्विच को आप इधर उधर कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने चारों स्क्रू को अच्छी तरह से कस लिया है और यहाँ पर क्या करना होगा कि कार्बन को फिर उसी तरह से हम लगा देंगे दोनों साइड का। उसके बाद में हम चेक कर लेंगे कि जो grinder है सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है।
तो यहाँ पर जो वायर है, वायर तो ख़राब है, वायर को चेंज कर लेना है। फ़िलहाल हम दूसरा वायर यहाँ पर जो वायर से पहले चेक किए थे सेम उस वही वायर से हम लगाकर चेक कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर वायर को कस दिए, उसके बाद में डायरेक्ट बोर्ड से लगाकर चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं इसका केवल आर्मेचर से प्रॉब्लम था, आर्मेचर के वजह से जो वायर था वायर भ्रष्ट हुआ था। तो दोस्तों इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।